हेलो स्टूडेंट, चलिए आज हम नाइन्थ क्लास के 4.3 एक्सरसाइज में से सेवन्थ और एट्थ क्वेश्चन को कंप्लीट करते हैं। इसके साथ ही अपनी ये जो एक्सरसाइज है वो कंप्लीट हो जाएगी। फिर एक लास्ट एक्सरसाइज बाकी है, चलिए कोई नहीं। सेवन्थ क्वेश्चन देखिए क्या है। Yamina and Fatima, two students of class 9 of a school, together contributed 100 rupees towards the Prime Minister's Relief Fund to help the earthquake victims. Okay, ये कहता है कि भाई किस नाइन्थ क्लास के दो बच्चे हैं, उन दोनों बच्चों ने किसी रिलीफ फंड के लिए हंड्रेड रुपीज़, दोनों ने मिलकर हंड्रेड रुपीज़ जो हैं, देखिए टुगेदर लिखा हुआ है, वो कंट्रीब्यूट किए हैं। ओके, एंड फिर कहा गया है write a linear equation which satisfy this data. Okay, so simple C equation बन रही है, हमें जस्ट एक equation तैयार करनी है। फिर कहता है you may take their contribution as x rupees and y rupees. अगर वो नहीं बताते तो हम अपनी मर्जी से कुछ भी लेट कर सकते हैं। अब क्योंकि क्वेश्चन में खुद इन्होंने बोल दिया भाई एक्स और वाई ही मानना है, तो एक्स वाई की फॉर्म में हम ले सकते लेंगे। फिर कहते हैं भाई draw the graph of the same. चलिए सिंपल सा क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, यस, लेट क्या क्या नाम है, Yamini, let the contribution contribution of Yamini, इसको एक्स मान लेते हैं, एंड द contribution of कौन है, फातिमा, इनके कंट्रीब्यूशन को वाई मान लेते हैं, ठीक है, rupees x and rupees y. अब देखिए सिंपल सी equation यहाँ पर तैयार होने वाली है। दोनों ने मिलकर जो कंट्रीब्यूशन किया है, मिलकर यानी कि दोनों के रुपीज़ को जोड़कर, है ना, कितना किया है, हंड्रेड रुपीज़। तो देखिए ये बन गई अपनी रिक्वायर्ड equation. अब हमें यहाँ पर सॉल्यूशंस फाइंड आउट करने हैं दो, तो या तो x की वैल्यू निकाल लीजिए यहाँ से या y की वैल्यू निकाल लीजिए, डजेंट मैटर, राइट। अब क्योंकि सौ तक काम करना है तो x या y इनकी वैल्यूज़ एक दो रखकर कोई फ़ायदा नहीं है, हम डायरेक्टली टेन के मल्टीपल में कोई वैल्यू रख लेते हैं यहाँ, है ना, वो हमारे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। तो ऐसा करते हैं, x की वैल्यू को, सॉरी y की वैल्यू को फोर्टी रख लेते हैं, सो x किसके इक्वल आ जाएगा, 100 minus forty is equal to 60। अब हम y की वैल्यू को 50 रख लेते हैं, दोनों की वैल्यू सेम आ जाएंगी। 100 minus fifty is equal to 50। Okay, so जो टेबल बन रही है वो टेबल हमारी क्या बन जाएगी, सिंपल सी टेबल बन रही है। अब यहाँ देखिए x की वैल्यू 60 आ रही है, y की वैल्यू 40 की वजह से, और 50 आ रही है 50 की ही वजह से। तो दो वैल्यूज़ आ चुकी हैं। तो बड़े आराम से यहाँ पर हम नोटिस कर सकते हैं भाई x की वैल्यू मैक्सिमम 60 तक गई हुई है और y की मैक्सिमम 50 तक गई हुई है। तो हम पर बॉक्स जो है वो 10-10 यूनिट्स का कंसीडर कर लेंगे यहाँ। ओके, ओके, 1 2 3 4 5 6, सो चलिए 10, यानी कि जो स्केल होगा उस स्केल में हम मेंशन कर देंगे कि one box is equal to 10 units. Okay, 50 and 60। तो यहाँ वैसे ही वो जो यूनिट है वो यूनिट एक्चुअल में क्या होगी, रुपीज़ होगी। 50, X axis, Y axis. Okay, so first point है 60 40 का। सो देखिए पहले एक्स की तरफ 60, देन वाई की तरफ 40, यहाँ पहुँच जाएंगे हम। सो ये एक पॉइंट ले लेते हैं। Then next one is 50 50। So पहले एक्स की तरफ 50 चलें, देन वाई की तरफ 50 चलें, तो यहाँ पहुँच जाएंगे। तो ये एक पॉइंट ले लेते हैं। तो सिंपल सा ग्राफ बन रहा है इसका, बड़ा ही अच्छा ग्राफ बनेगा। ठीक है, ये ग्राफ बन गया। पॉइंट्स लिख देते हैं, मीन्स कोऑर्डिनेट्स लिख देते हैं। और ये कितना है भाई, 60 एंड 40 है। ओके, स्केल लिख दीजिए। स्केल यहाँ जगह नहीं है तो साइड में जहाँ जगह है वहाँ लिख दीजिए भाई स्केल क्या है भाई। एक्स एक्सिस में one box is equal to 10 unit, फिलहाल रुपीज़ हैं तो रुपीज़ लिख दीजिए, है ना। एंड वाई एक्सिस पर भी वन बॉक्स जो है सेम यूनिट को रिप्रेजेंट कर रहा है, रुपीज़।
ओके, सो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, बड़े ही आसान सा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट करते हैं। ऐसा लंबा क्वेश्चन है बस, और कुछ भी नहीं है, आसान ही है, आपके साइंस के लॉजिक पर बेस्ड है। फिर से क्या है, in countries like USA and Canada temperature is measured in Fahrenheit, whereas in countries like India it is measured in Celsius. Here is a linear equation that converts Fahrenheit to Celsius. कि भाई अगर सेल्सियस में हमारे पास कोई भी वैल्यू दी गई है तो उसको यहाँ सब्सटीट्यूट करके बड़े आराम से उसको फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट किया जा सकता है, है ना। सेल्सियस की भी पावर वन है, फ़ारेनहाइट की भी पावर वन है, तो इसी वजह से इसको linear भी बोला गया है। तो पहला पार्ट क्या है इसमें कि भाई draw the graph of the linear equation above using the Celsius as x axis and Fahrenheit as y axis. Okay, so eighth question है ना, हाँ एट्थ क्वेश्चन है। तो देखिए हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर हम ऐसा कर लेते हैं, लेट सेल्सियस को हम क्या कंसीडर कर लेते हैं, एक्स से डिनोट कर लेते हैं, एंड जो फ़ारेनहाइट है इस फ़ारेनहाइट को हम वाई से डिनोट कर लेते हैं। ओके, सो जो ये equation है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगी, y is equal to nine by five x plus thirty two. Got it. तो ऐसा कर लेते हैं, देखिए अब x की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू, क्योंकि ग्राफ बनाना है तो दो सोल्यूशन निकालने हैं, तो x की ऐसी वैल्यू रखने की कोशिश करते हैं जो पाँच के मल्टीपल में हो, ताकि वे दोनों आपस में कैंसिल हो जाएं। ठीक है, सो छोटी ही वैल्यू रखने की कोशिश करते हैं ताकि हमें ज़्यादा बड़े पे काम ना करना पड़े। तो स्टार्टिंग करते हैं जीरो से ही, कि x की वैल्यू यहाँ पर जीरो रख दें। सो y किसके इक्वल आ जाएगा, nine by five times of zero plus thirty two. हालांकि यहाँ इस थर्टी टू की वजह से ग्राफ बनाने में थोड़ी दिक्कत आने वाली है, क्योंकि पर बॉक्स के एक्चुअल जो ग्राफ होता है उसमें दस इक्वल पार्टीशंस होते हैं, है ना। लेकिन यहाँ फ़िलहाल हमारे पास ऐसा ग्राफ अवेलेबल नहीं है, तो हमें दिक्कत आने वाली है। कोई बात नहीं, लेकिन जब आप एक्चुअल ग्राफ पे प्रैक्टिस करेंगे तो वहाँ बड़े आराम से काम हो जाएगा, नॉट टू वरी। तो चलिए देखिए, ये तो पूरा रिजल्ट जीरो आ जाएगा, और जीरो प्लस बत्तीस कितना हो जाएगा, बत्तीस, थर्टी टू आ गया, है ना। अब x की वैल्यू फाइव ही रख लेते हैं। Okay, so nine in by five multiply five plus thirty two, तो ये दोनों तो कैंसिल हो जाएंगे, बचा क्या नाइन, नाइन को थर्टी टू में ऐड कर दें, कितना आ जाएगा फोर्टी वन। तो जो टेबल बन रही है वो टेबल अपने पास यहाँ ड्रॉ कर लेते हैं।
छोटी सी देखिए एक्स एंड वाई, फर्स्ट से एक्स की वैल्यू ज़ीरो एंड वाई की वैल्यू थर्टी टू आ रही है, सेकंड वन से एक्स की वैल्यू फाइव और वाई की वैल्यू फोर्टी वन आ रही है। ठीक है, एक बेटर ऑप्शन नज़र आ रहा है कि हम वाई एक्सिस पर तो टेन टेन का गैप मान लेते हैं। टेन का गैप मैं जान करके क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि एक्चुअल ग्राफ में जब आप नोटिस करोगे तो आपके पास छोटे-छोटे एक बॉक्स के दस पार्टीशन होते हैं, है ना। तो उसमें इकतीस और बत्तीस, आपको बत्तीस भी देखने को मिल जाएगा, या इसको अगर हम फोर्टी माने तो ये जो पॉइंट है वो आपका फोर्टी वन भी बन जाएगा। ठीक है, तो इस वजह से टेन कंसीडर कर रहे हैं। और एक्स एक्सिस पर थोड़ा सा वाइड, थोड़ा सा बड़ा बनाने के लिए फाइव यूनिट का जो है वो स्केल हम लेकर चल पड़ेंगे। सो चलिए ग्राफ तैयार करते हैं। आई थिंक इतने से काम चल जाएगा। हाँ, टेन ट्वेंटी थर्टी, हाँ ठीक है, यहाँ इतना भी बहुत है हमारे लिए। ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, टेन ट्वेंटी। एक सेकेंड, आगे के क्वेश्चन में कुछ दिक्कत तो नहीं होएगी? आगे क्वेश्चन एक बार रीड कर लेते हैं, क्योंकि अब इन्होंने देखिए ग्राफ तो बनवा लिया। अब ये ग्राफ सेकंड क्वेश्चन क्या है, if the temperature is thirty degree Celsius, X क्या अपना सेल्सियस को रिप्रेजेंट कर रहा है और थर्टी डिग्री सेल्सियस को हमें लेकर चलना है, तो उसके अकॉर्डिंगली भाई ग्राफ पता नहीं उसको रिप्रेजेंट कर पाएगा, क्योंकि थर्टी डिग्री देखिए फाइव डिग्री में ही ये एक्चुअली कितना आ रहा है, फोर्टी वन डिग्री फ़ारेनहाइट आ रहा है। सो थर्टी डिग्री में तो ये काफ़ी लंबा जो ग्राफ है उसकी ज़रूरत पड़ेगी अगर हमें ग्राफ के थ्रू इसको क्या करना है, रीड करना है। लेकिन कहीं देखा जाए तो इन्होंने कहीं पर भी कुछ भी नहीं बोल रखा कि आपको ग्राफ के थ्रू आपको मेंशन करना है कि ग्राफ को रीड कीजिए और उससे आंसर कीजिए। ठीक है, हम ऐसा काम करेंगे जैसे हमने यहाँ पे वैल्यू सब्सटीट्यूट की है उसके थ्रू ही हम ये सेकंड और थर्ड पार्ट में जो चीज़ पूछी गई है वो बता देंगे। ठीक है, तो ग्राफ को हम ऐसा ही रहने देते हैं, थर्टी एंड फोर्टी और यहाँ पर फाइव एंड देन टेन। ठीक है, स्केल में हम मेंशन कर देंगे भाई एक्स एक्सिस पर पर बॉक्स फाइव यूनिट का है और वाई एक्सिस पर पर बॉक्स टेन यूनिट का है, राइट, सिंपल। तो देखिए फर्स्ट वन इज ज़ीरो थर्टी टू, तो एक्स की वैल्यू ज़ीरो एंड वाई की वैल्यू थर्टी टू, टू लगभग यहाँ कहीं आ जाएगा, है ना। तो यहाँ एक पॉइंट ले लेते हैं एंड देन फाइव फोर्टी वन, पहले एक्स की तरफ फाइव देन वाई की तरफ फोर्टी वन, हल्का सा फोर्टी वाली लाइन से ऊपर। ठीक है, तो यहाँ एक पॉइंट ले लेते हैं। सो अब इन दोनों को ज्वाइन करें तो अपनी एक रिक्वायर्ड लाइन तैयार हो जाएगी।
ये आ गई। तो ये पॉइंट क्या था भाई, zero thirty two and that one is five forty one. Okay, scale क्या है मेंशन कर दें भाई। एक्स एक्सिस पर one box is equal to five unit. अब ये यूनिट एक्चुअल में यहाँ क्या है, degree Celsius, right, and sorry Y axis है ये, वाई एक्सिस, वाई एक्सिस पर one box is equal to ten unit और यहाँ पर ये यूनिट क्या है, डिग्री फ़ारेनहाइट है, है ना। तो ये था आपका पार्ट वन। ओके, ये तो था आपका पार्ट वन। अब हमें सेकंड पार्ट पर काम करना है। सेकंड पार्ट में हम क्या करने वाले हैं, क्या बोला गया कि अगर टेम्परेचर तीस डिग्री सेल्सियस है तो फ़ारेनहाइट में बताइए, फ़ारेनहाइट में कितना डिग्री होगा। ठीक है, तो हम सिंपली इस equation की हेल्प लेने वाले हैं। क्या करेंगे, देखिए, put C is equal to thirty degree in, किसमें, ऊपर हमने कोई equation तो नहीं लिख के दी दे रखी, तो ऐसा कर ही देते हैं। ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा, F is equal to nine by five multiply thirty plus thirty two. तो यहाँ पर फाइव से ये थर्टी कैंसिल हो जाएगा, सिक्स, है ना। तो फ़ारेनहाइट कितना आ गया ये, six into nine, sorry fifty four plus thirty two, यानी कि ये कितना बन गया, eighty six degree Fahrenheit, right. Next क्या है, थर्ड पार्ट। थर्ड में हमें उल्टा दिया गया है कि अगर, अ, नाइन्टी फाइव डिग्री फ़ारेनहाइट है तो बताइए कि सेल्सियस में कितना होगा। तो बिल्कुल सेम वर्क हम करने वाले हैं जो सेकंड पार्ट में किया था। इस बार हम फ़ारेनहाइट की वैल्यू जो है वो रखने वाले हैं किसमें, अपनी वही equation nine by five Celsius plus thirty two. So चलिए करते हैं स्टार्ट। देखिए ninety five is equal to nine by five Celsius plus thirty two. तो पहले हम इस थर्टी टू को शिफ्ट करते हैं। So ninety five minus thirty two is equal to nine by five Celsius. So ninety five minus thirty two कितना आ जाएगा भाई, सिक्सटी थ्री। अब नेक्स्ट स्टेप में ये जो नाइन बाई फाइव है वो इधर आकर क्या करेगा, मल्टीप्लाई, मतलब इसका रेसिप्रोकल मल्टीप्लाई, मतलब डिवाइड ही करना था, वो यही बात होती है।
तो ये किस पे कैंसिल हो जाएगा, आई थिंक सेवन पर कैंसिल हो जाएगा, है ना। So seven into five thirty five degree Celsius. तो देखिए यहाँ से आपका ये आंसर आ रहा है। ओके, नेक्स्ट क्या है, if the temperature is zero degree Celsius what is the temperature in Fahrenheit. Obviously बात है थर्टी टू डिग्री, है ना, क्योंकि हमने देखिए फर्स्ट पार्ट में भी यही किया था, हमने सेल्सियस में ज़ीरो रखा था तो रिजल्ट क्या आ रहा था थर्टी टू। कोई बात नहीं है, ये करके दिखाना है तो ऑब्वियसली बात है करके दिखा ही देते हैं। कौन सा पार्ट है ये, फोर्थ पार्ट है। और फिर कहता है if the temperature is zero degree Fahrenheit then what is the temperature in Celsius. दोनों ही चीज़ें फाइंड आउट करनी है, चलिए फटाफट कंप्लीट कर देते हैं। पुट, एक बार हम सेल्सियस को ज़ीरो रखते हैं, किसमें, वही नाइन बाई फाइव, या तो आप स्टार्टिंग में इस nine by five C plus thirty two is equal to Fahrenheit को कुछ मान लीजिए, equation वन टू थ्री कुछ भी, और फिर कह दीजिए इन वन इन टू, और आपको ये बार बार नहीं लिखनी पड़ेगी। स्टार्टिंग में इस बार हमने लिखी नहीं थी, कोई बात नहीं। थर्टी टू डिग्री, तो देखिए सेल्सियस अगर ज़ीरो है तो फ़ारेनहाइट कितना होगा, बत्तीस होगा। इस बार हम क्या करने वाले हैं, फ़ारेनहाइट को ज़ीरो रखने वाले हैं, राइट। सो किसमें, उसी में ही। तो हमें ये देखना है कि भाई जो सेल्सियस है वो कितना होगा। तो चलिए रख देते हैं, फ़ारेनहाइट की जगह हमने ज़ीरो रखा, थर्टी टू। अब पहले थर्टी टू इधर आकर क्या करेगा, माइनस करेगा। अब nine by five third part की तरह इधर आकर डिवाइड करेंगे। अब देखिए कुछ कैंसिल तो हो नहीं रहा है यहाँ पर, है ना, कैंसिल आई थिंक नहीं, बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में इसको हम ऐसा ही रहने देते हैं, या मतलब इनको थोड़ा मल्टीप्लाई कर देते हैं, कुछ कैंसिल तो हो ही नहीं पाएगा ये। तो पाँच पंद्रह एक सौ one sixty divided by nine is equal to C चल ही रहा है। अच्छा ये ऐसा करते हैं, इसको थोड़ा सा मिक्स फ्रैक्शन में कर लेते हैं और थोड़ा एक्यूरेट फॉर्म कुछ बन जाएगी। तो ये 160 को 9 से डिवाइड करें तो 1 एंड then जो रिमाइंडर बचता है उसमें 7, सो ये 153 बन रहा है, और तो रिमाइंडर कितना आ गया भाई, 7 बच गया। तो ये आ गया डिग्री में, ठीक है। पॉइंटों में देना चाहे पॉइंटों में दे सकते हैं चाहें तो, बाकी ऐसे भी ठीक है ये। ओके, तो ये था आपका पार्ट फोर, जिसमें अगर फ़ारेनहाइट ज़ीरो हो जाता है तो डिग्री सेल्सियस इतना हो जाएगा, और अगर सेल्सियस ज़ीरो डिग्री है तो फ़ारेनहाइट इतना हो जाएगा बत्तीस डिग्री।
चलिए लास्ट पार्ट क्या है, Is there a temperature which is numerically the same in both Fahrenheit and Celsius? If yes, find it. तो हमें कोई ऐसा टेम्परेचर बताना है या पता करना है जिसमें एक्चुअली फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों की न्यूमेरिकल जो वैल्यू है वो बिल्कुल सेम हो। तो यहाँ हम करने क्या वाले हैं, इसमें हम फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों को एक particular quantity, same quantity substitute करने वाले हैं। Put F and C both are equal, equal किसके, किसी के भी इक्वल रख देते हैं। मान लीजिए ए के इक्वल रख दिया, किसमें, अपनी वही expression nine by five C plus thirty two is equal to F में। तो देखिए A is equal to nine by five A plus thirty two, ठीक है। सो पहले हमें क्या करना होगा, ए वाला जो पोर्शन है वो एक तरफ करना होगा, nine by five A is equal to thirty two. अब ए कॉमन ले लें या एलसीएम ले लेते, बात एक ही है। अब एलसीएम इधर अंदर ले लेते हैं, कोई बात नहीं, ए कॉमन भी ले लिया हमने साथ साथ। यहाँ क्या बच गया, minus four by five A thirty two. So अब इसको शिफ्ट करें, सो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, thirty two multiply five by minus four. तो अब ये जो फोर है वो तो थर्टी टू को कैंसिल कर देगा, किस पर, एट पर। यहाँ नीचे क्या बच रहा है, माइनस वन। तो ये माइनस को तो हम ऊपर भी लिख सकते हैं, है ना, और आठ और पाँच आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ गया, फोर्टी। तो यानी कि दोनों की माइनस फोर्टी डिग्रीज जो है वो ऐसा न्यूमेरिकल पार्ट है जिस पर फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों सेम होते हैं, ठीक है। तो यही था हमारा फिफ्थ पार्ट का आंसर। ओके, सो इसी के साथ अपनी जो 4.3 एक्सरसाइज है वो होती है कंप्लीट। सो आई होप आपको ये जो कंटेंट है वो समझ आया होगा। So please click the like button and share the video with your classmate. और अगर आप चैनल पर नए हैं तो please subscribe the channel. Thank you.